भाई और बहनों, मेडिकल कॉलेज सिर्फ बहतर इलाज नहीं देते, बलकि नए डॉक्टर, नए पेरा मेडिस का भी निर्मान करते हैं। जब मेडिकल कॉलेज बनता है, तो वहाँ पर विशेश प्रकार की लेबोरेटरी ट्रेनिंग सेंटर, नर्सिंग यूनिट, मेडिकल यूनिट और रोजगार के अनेक नायज साधन बनते हैं। दुर्भागे से पहले के दसकों में देश में डॉक्टरों की कमी को फूरा करने के लिए राष्ट व्यापी रणनिती पर कामी नहीं हुआ। अनेक दशक पहले मेडिकल कॉलेज और मेडिकल सिक्षा की देखरक के लिए जो नियम काईदे बनाए गए थे, जो संस्थाये बनाए गई वो पुराने तौर तरीकों से ही चल रही थी। ये नए मेडिकल कॉलेज के निर्माण में बाधग भी बन रही थी। बीते साथ सालों में एक के बाद एक हर ऐसी पुरानी ववस्ता को बढ़ला जा रहा है जो मेडिकल सिक्षा की रहा में रुकावट बन रहा है। इसका परणाव मेडिकल सीटों की संख्या में भी नजर आता है। 2014 से पहले हमारे देश में मेडिकल की सीटें 90,000 से भी कम थी। बीते साथ वर्सों में देश में मेडिकल की 60,000 नई सीटें जोड़ी गई हैं। यहां उत्तर प्रदेश में भी 2017 तक सरकारी मेडिकल कॉलेजों में मेडिकल की सरब 1900 सीटे थी। जबकि डबल इंजिन की सरकार में पिछले चार साल में ही 1909 सीटों से जादा मेडिकल सीटों की बड़ोत्री की गई है। साथियों मेडिकल कॉलेजों की संख्या बढ़ने का मेडिकल सीटों की संख्या बढ़ने का एक महत्व पूर्ण पहलू ये भी है कि यहां के जादा से जादा युवा डॉक्टर बनेंगे। गरीम मा के बेटे और बेटी को भी अब डॉक्टर बनने में और आसानी होगी। सरकार के निरंतर प्रयास का परणाम है कि आज हादी के बाद सत्तर वर्सों में जितने डॉक्टर पढ़ने कर निकले उससे जादा डॉक्टर हम अगले दस बारा वर्सों में तयार कर पाएंगे।